Hey guys, welcome back again. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम Windows 11 सिस्टम या पीसी के अंदर ईजिली किसी भी फोल्डर को हाइड कर सकते हैं, उसको लॉक कर सकते हैं या उसको किसी पासवर्ड के थ्रू हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। विदाउट एनी सॉफ्टवेयर का यूज करें हम कैसे किसी फोल्डर को लॉक कर सकते हैं। तो फोल्डर को लॉक, हाइड और प्रोटेक्ट करने के लिए मैं आपको यहाँ पे चार इजी तरीके बताने वाला हूँ जिससे आप अपने फोल्डर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला मेथड आता है यहाँ पे फोल्डर को हम हाइड कर सकते हैं। इसमें देखिए हमारे डेस्कटॉप पे एक फोल्डर रखा हुआ है जिसको मैं हाइड करके दिखाने वाला हूँ। इसके लिए देखिए मुझे क्या करना है, फोल्डर पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद हमें क्लिक करना है शो मोर ऑप्शन पे। क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे जाना है प्रॉपर्टीज सेक्शन में। प्रॉपर्टीज ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमें जाना है जनरल टैब के अंदर। यहाँ पे देखिए जो हमारा फोल्डर का ऑप्शन है यहाँ पे देखिए हिडन है। अभी हिडन के ऑप्शन में हमें यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद हमें अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद देखिए apply for this folder only के ऑप्शन में क्लिक करना है। ओके करना है, अगेन ओके करना है। ओके करने के बाद देखिए जो हमारा फोल्डर है वो हिडन हो जाएगा, लेकिन वो अभी यहाँ पे हाइड नहीं हुआ है। तो यहाँ पे हाइड करने के लिए हमें एक स्टेप और कंप्लीट करना होगा। इसके लिए देखिए हमें अपने माई पीसी पे जाना है। जो भी हमारा कंप्यूटर है उसको यहाँ पे पीसी का फोल्डर है उसको यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं माई पीसी के विंडो को मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। इसके बाद देखिए जाना है व्यू के साइड में फोर डॉट्स आपको देखने को मिलेंगे, इस पर आपको हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद जाना है हमें ऑप्शन में, ऑप्शन के ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जाना है हमें व्यू के ऑप्शन पे। व्यू के ऑप्शन में देखिए अभी जो हमारा यहाँ पे शो कर रहा है show hidden file and folder and drive के ऑप्शन में क्लिक है। अब हमें क्लिक कर देना है don't hidden folder file and drive के ऑप्शन में क्लिक करना है, अप्लाई करना है, ओके करना है। ओके करते ही देखिए जो हमारा फोल्डर है वो यहाँ पे हाइड हो गया होगा। मैं आपको चेक करा देता हूँ। देखिए जो मेरा डेस्कटॉप पे फोल्डर था जिसको मैंने हाइड करने के लिए यहाँ पे प्रोसेस बताया मेथड नंबर वन, वो यहाँ पे हाइड हो चुका है। तो इस तरीके से आप किसी भी फोल्डर को हाइड कर सकते हैं। इस तरीके से आप किसी भी फाइल वगैरह को कहीं पे भी आपकी फाइल रखी है कंप्यूटर पे या पीसी के अंदर या लैपटॉप के अंदर, उसको आप इजीली हाइड कर सकते हैं Windows 11 के अंदर। अब आपको फाइल रिट्रीव कैसे करना है, इसके लिए सेम आपको माई पीसी के फोल्डर पे जाना है। व्यू के साइड में आपको फोर डॉट दिखते हैं, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऑप्शन में जाना है। ऑप्शन में जाने के बाद देखिए आपको व्यू पे जाना है। इस बार जो हमने डोंट शो हिडन के ऑप्शन पे क्लिक किया है, इस बार हमें क्लिक कर देना है show hidden file folder and drive उसमें क्लिक करना है, अप्लाई करना है, ओके करना है। तो देखिए जो मेरा फोल्डर है यहाँ पे रिट्रीव हो चुका है, वो मेरा फोल्डर यहाँ पे वापस आ चुका है। अब मैं ईजिली अपने फाइल या फोल्डर को एक्सेस कर सकता हूँ। तो इस तरीके से आप अपने फाइल या फोल्डर को हाइड कर सकते हैं मेथड वन से। अब बात करते हैं मेथड टू में। मेथड टू के अंदर हम अपनी फोल्डर को यहाँ पे प्रोटेक्ट करेंगे। इसके लिए हमें क्या करना है, जिस भी फोल्डर को हमें प्रोटेक्ट करना है उस पर हमें करना है राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद हमें जाना है प्रॉपर्टीज के ऑप्शन में। प्रॉपर्टीज के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद अब हमें क्लिक करना है सिक्योरिटी टैब के ऑप्शन में। सिक्योरिटी टैब के ऑप्शन में जाने के बाद देखिए हमें अपना अकाउंट सेलेक्ट करना है जिस अकाउंट के अंदर हमने हमें ओपन किया हुआ है। इसके बाद हमें एडिट करना है, दोबारा से हमें अपना अकाउंट सेलेक्ट करना है और इस बार देखिए जो परमिशन हमारे यहाँ पे डिनाई है उसको हमें सबको टिक कर लेना है, अप्लाई करना है, येस करना है और फिर ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोबारा से ओके करना है। ओके करने के बाद देखिए जो हमने अपना फोल्डर को यहाँ पे प्रोटेक्ट किया है, इस पर हम डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए हम फोल्डर को एक्सेस नहीं कर सकते, इसके लिए हमें कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक करना पड़ेगा। सेम तरीके से अगर हम फोल्डर को यहाँ पे डिलीट करने की कोशिश करता है, कोई भी पर्सन यहाँ पे आके इस फोल्डर को डिलीट करने की कोशिश करता है तो वो डिलीट भी नहीं कर सकता। साथ में फोल्डर का रीनेम भी नहीं कर सकता है। अगर रीनेम करना चाहता है फोल्डर का नेम तो वो रीनेम भी नहीं कर पाएगा।
तो इस तरीके का यूज करके आप अपने फोल्डर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन कोई भी ईजिली इस फोल्डर को एक्सेस कर सकता है। इसके लिए अगर आप भी इस फोल्डर को एक्सेस करना चाहते हैं तो इस सेम तरीके से आप फोल्डर को एक्सेस कर सकता है कोई पर्सन। इस पर उसको राइट क्लिक करना है, दोबारा प्रॉपर्टीज़ पे जाना है, दोबारा सिक्योरिटी टैब पे जाना है, अपना अकाउंट सेलेक्ट करना है, वो एडिट करना है, अकाउंट सेलेक्ट करना है अगेन, और जो परमिशन हमने यहाँ पे डिनाई की थी उसको अनटिक कर देना है, अप्लाई करना है, ओके करना है। और दोबारा ओके करने के बाद देखिए हम इस फोल्डर को ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। सेम तरीके से कोई अदर पर्सन भी इस फोल्डर को एक्सेस कर सकता है सेम तरीके से। इस प्रोसेस का यूज करके ईजिली आपके फोल्डर को अनप्रोटेक्ट कर सकता है और आपकी फोल्डर के अंदर जो आपकी फाइल को एक्सेस कर सकता है। तो ये है मेथड टू, जिसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज मैंने आपको बता दिए, जिसमें आप अपने फोल्डर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं मेथड थर्ड की, जिसके अंदर हम अपने फोल्डर पे एक पासवर्ड लगाएंगे। तो इसके लिए हमें करना क्या है, अपने फोल्डर पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद जाना है शो मोर ऑप्शन पे। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब हमें ऑप्शन सेलेक्ट करना है यहाँ पे add to archive. Add to archive option click करने के बाद एक हमारे सामने टैब ओपन होगी। यहाँ पे देखिए फाइल का फॉर्मेट हम रार, रार फोर और जिप रख सकते हैं। तो आपको जो भी फॉर्मेट रखना है वो रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रार रख रहा हूँ और फिर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे रेस्टोरेंट मिलता है लॉक आर्काइव। इसके बाद सेट पासवर्ड के ऑप्शन में क्लिक करना है। तो जो भी पासवर्ड आपको रखना है अपने फोल्डर पे लॉक लगाना है वो आपको पासवर्ड यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। मैं अपना पासवर्ड फिल करता हूँ और फिर हमें इनक्रिप्ट फाइल नेम के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमें अप्लाई करना है, देन ओके करना है। ओके करने के बाद अगेन हमें ओके करना है। ओके करने के बाद हमारी स्क्रीनशॉट का एक यहाँ पे रार फाइल बन जाएगी। तो हमारी जो स्क्रीनशॉट के अंदर जो फाइल रखी थी वो सेम तरीके से अब रार फाइल के अंदर भी हमारा एक फाइल स्क्रीनशॉट के नाम से यहाँ पे सेव हो जाएगा। अब अगर कोई रार फाइल को ओपन करने की कोशिश करता है तो यहाँ पे एक पासवर्ड पूछता है पहले, तो हमें यहाँ पे पासवर्ड देना होगा और ओके करने के बाद हम उस फाइल को यूज़ कर सकते हैं। अगर यहाँ पे कोई भी रॉन्ग पासवर्ड देता है तो इस फाइल को ये एक्सेस नहीं कर सकता। तो देखिए इस तरीके से आप किसी भी फाइल या फोल्डर को रार फोल्डर बनाकर आप उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, उसमें एक पासवर्ड लगा सकते हैं। लेकिन इस मेथड की एक डिसएडवांटेज है, इसमें कोई भी आपकी रार फाइल को ईजिली डिलीट कर सकता है, यानी उसका रीनेम कर सकता है और उस फाइल को आप इजीली डिलीट कर सकता है। जहाँ भी वो फाइल रखी है उसकी लोकेशन है उसको डिलीट कर सकता है। अब आप अपनी फाइल को फाइंड नहीं कर सकती। तो ये मेथड भी आपका काफ़ी अच्छा नहीं है, ये मेथड थर्ड है, बस इसमें आप अपनी फाइल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं पासवर्ड के थ्रू, लेकिन आपकी फाइल को कोई भी डिलीट कर सकता है। तो ये है हमारा मेथड थ्री। अब बात करते हैं मेथड नंबर फोर्थ की, जिसमें हम अपने टेस्ट फोल्डर को यहाँ पे पासवर्ड प्रोटेक्ट करेंगे। इसके लिए देखिए हमें करना क्या है, हमें स्क्रीन पे राइट क्लिक करना है, जाना है न्यू के ऑप्शन में, इसमें जाना है हमें टेस्ट डॉक्यूमेंट के ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमें इसका नाम रखना है folder lock dot T S T. आप कुछ भी नेम रख सकते हैं, बस बाद में डॉट टी एस टी लगा देना, यानी आपको ये नोटपैड फाइल बना देनी है। इसके बाद हमें इसे राइट क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। ओपन करना है और इसमें देखिए हमें एक कोड पेस्ट करना है, जिसका कोड का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके कोड को आपको कॉपी कर लेना है और यहाँ पे इस तरीके से आपको पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे इसमें ऑप्शन मिलता है योर पासवर्ड। यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड फिल कर लेना है, जो भी आपको पासवर्ड रखना है अपने फोल्डर का, जिससे आप अपने फोल्डर को प्रोटेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड रखता हूँ one two three four five six. अपने हिसाब से आप अपना पासवर्ड रख लीजिएगा। इसके बाद हमें फाइल को सेव करना है, सेव टू एज।
सेव एज के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद हमें फाइल का नेम देना है, यानी डॉट बी ए टी फाइल बनानी है। यानी फाइल का नाम देखता हूँ folder lock और डॉट बी ए टी हम इसमें ऐड कर लेते हैं। इसके बाद डॉक्यूमेंट टाइप में हमें ऑल डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद हमें सेव के ऑप्शन में क्लिक करना है। सेव ऑप्शन में क्लिक करने के बाद देखिए हमारी बैट फाइल यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। अब हमें करना क्या है, अपने बैट फाइल के ऑप्शन में क्लिक करना है, यानी डबल क्लिक करते ही तो देखिए हमें हमारे सामने एक प्राइवेट नाम का एक फोल्डर आ जाएगा। अब हमें इस प्राइवेट फोल्डर के फोल्डर के अंदर जो भी अपनी फाइल है, फोल्डर है, इसके अंदर कॉपी कर देना है। कॉपी कर देने के बाद अब हम दोबारा से जैसे बैट फाइल के ऑप्शन पे हमें डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपसे पूछता है कि आपको अपनी फाइल को यहाँ पे लॉक करना है, तो यहाँ पे येस करना है या नो, तो हमें यहाँ पे येस करना है। येस करते ही एंटर प्रेस करते हैं तो देखिए जो हमारा प्राइवेट फोल्डर है वो हाइड हो जाएगा। यानी हमने जो अपना फोल्डर है, जो भी हमें हमने यहाँ पे प्रोटेक्ट करना है वो हमारा हाइड होके लॉक हो जाएगा। अब देखिए हमें इसे रिट्रीव कैसे करना है, इसके लिए दोबारा से हमें बैट फाइल पे डबल क्लिक करना है। क्लिक करते देखिए हमसे ये पासवर्ड पूछेगा, तो जो भी हमने पासवर्ड क्रिएट किया था अपना one two three four five six वो यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद एंटर प्रेस करना है। प्रेस करते देखिए जो हमारा प्राइवेट फोल्डर है वो यहाँ पे हमें शो करने लगेगा। अब हम इसको यूज कर सकते हैं, इसके अंदर जो भी फाइल रखी है हमने अपनी वो हम इसको यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी फोल्डर को पासवर्ड प्रोटेक्टर से हाइड कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर एक डिसएडवांटेज ये है कि जो हमारी बैट फाइल है और हमने डॉक्यूमेंट की जो फाइल बनाई है अपनी नोटपैड पे, उसको कोई भी इजीली डिलीट कर सकता है। अगर उसको फाइल को डिलीट कर देगा, जो आपका फोल्डर है वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका गायब हो जाएगा। जो आपकी फाइल रखी है वो आपकी गायब रहेगी, आपकी वो शो नहीं करेगी। तो यहाँ पे डिसएडवांटेज सबसे बड़ी यही है कि आपका जो फोल्डर है वो आपका यहाँ पे फाइल है वो गायब हो जाएगी अगर आपकी बैट फाइल आपकी डिलीट कर दी गई है। तो इस तरीके से आप मेथड नंबर फोर में अपने फोल्डर को हाइड तो कर सकते हैं और उसको पासवर्ड प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। तो ये हैं चार तरीके जिनका यूज करके आप Windows 11 के अंदर किसी भी फोल्डर को ईजिली हाइड कर सकते हैं, उसको पासवर्ड प्रोटेक्ट कर सकते हैं या फिर उसको लॉक कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.